आज हम देखते हैं क्लास 11 का आर्टिकल सर्फेस टेंशन जो आपके रिक्वेस्ट पर मैं बनाने जा रहा हूँ, सर्फेस टेंशन बेसिकली फ्री सर्फेस ऑफ लीक्विट की प्रोपर्टी है, फ्री सर्फेस ऑफ लीक्विट यानि कि वो वाला सर्फेस जो हवा के साथ कॉंटेक्ट में हैं, इसको थोड़ा से समझते हैं, लेट अससे ये हमारे पास एक कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर हमारे पास लीक्विट है, अब इस लीक्विट के पूरे लीक्विट के अंद लेकिन ये measurable source of attraction जो ये दे रहा है, इसकी एक range है, एक range तक ही एक molecule दूसरे को attract कर सकता है, और range से दूसरा molecule अगर बाहर हो जाए, तो वो पहले molecule की attraction से बाहर निकल जाता है, तो यहाँ पर मैं एक चीज़ कहता हूँ, यहाँ पर हम एक example लेखते हैं, कि यहाँ पर जो topmost layer में molecule है, उसकी एक particular range है, जहाँ तक वो molecule को attract कर पा रहा है, इस sphere से, जिसको मैं sphere of influence बोलता हूँ, इस sphere से अगर दूसरा वाला molecule, secondary molecule बाहर आ जाता है, तो वो primary molecule की attraction वाली range से बाहर निकल जाता है, अगर यह molecule थोड़ा सा नीचे है, तो यह इसका sphere कुछ ऐसे बनेगा, इसमें उपर की तरफ भी force of attraction है, वो नीचे वाली attractive force उपर वाली से जादा है, और अगर यह वाला primary molecule मेरे पार center पे है, तो इसका सहर तरफ से force of attraction जादा है, अब हो कह रहा है, अगर मैं यहां से tangent draw करूँ, तो इस tangent के अंदर जितने भी molecules है, यह सब पर effective force, total force नीचे की तरफ है, यह सब नीचे जाना चाते है, पर जाना तो यह नीचे जाते है, पर नीचे जा नहीं पाएंगे क्योंकि नीचे जगा खाली थोड़ी पड़ी है इनके लिए, अब यहां पर एक phenomenon स track कर रहा है, ऐसे force को हम cohesive force बोलते है, यहां पर cohesive force नीचे की तरफ है, इसमें नीचे भी है, उपर भी है, तो net force नीचे की तरफ है, कम है, इसमें cohesive force की कोई direction नहीं है, क्योंकि इसमें हर तरफ पर force बराबर है, अब यहां पर एक चीज़ समझे, reaction जो होता है, वो surface पे होता है, चाए पीते हैं तो चाए ठंडी कहां से होती है चाए ठंडी सर्फेस से होती है चाए को कब की जगा आप प्लेट में डाल दो तो वो जल्दी ठंडी हो जाती है क्योंकि उसका सर्फेस एरिया जादा है तो वो जल्दी ठंडी हो जाएगी यानिकि जो रेक्शन हो रहा है जितना जादा होगी, cooling का rate उतना जादा हो जाता है, अब यहाँ पर समझे, अब जब भी cooling हो रही है, यह एक unstable चीज है, stability हर body अपने आपको stable करना चाहती है, stable कोई भी body तब होगी, जब number of molecules कम होगे, एक कमरे में बहुत सारे ladies बैठी है, शोर बचाया है वहाँने, उसमें stability न मालेगी, एक केली बैठी है, तो क्या किसी से गपे मालेगी, क्या चुगली करेगी, तो वह stability की form है, तो number of molecules अगर कम होगे, तो body stability की तरफ जाती है, तो number of molecules हमने surface पे कम करने है, surface पे कम करने के दो तरीके है, surface वाला अपना molecule नीचे दे दे, नीचे कोई जगा खाली तो है न तो लीचे जा नहीं सकता, तो as a result, the surface film, film at the top will try to contract, ये एक दूसरे के नजदी काएंगे, एक कम करना चाते है, और contraction की वज़े से ये एक membrane बना देते है, जिसकी वज़े से बाहर वनी कुछ चीज अंदर नहीं जा पाती, जिसकी वज़े से greasy needle surface पे float कर जाती है, जिसकी surface की उपर बैट जाता है, और बैटता है, ओड जाता है, तो ये membrane बन गई, और ये membrane, जो है, ये for a given volume, it try to acquire minimum surface area, and this phenomenon is surface tension, ये membrane बनाने बाला जो phenomenon है, ये surface, इसको हम surface tension बोलते है, ठीक है, अब ये surface tension, जो है, this surface tension is mathematically it is force upon length, तो ये linear property है, मैं दुबारा आता हूँ, अगर मुझे surface tension की बात करनी है, तो surface tension की जो property है, ये एक linear property है, यानि कि ये elasticity की property है, membrane की, और elasticity length की property होती है, area की नहीं, area की property, surface energy है, surface energy क्या है, आपके पास एक film है, उसका एक given area है, मुझे उसकी area को increase करना है, तो उसकी increase करने में, मैं जो work done करूँगा, that work done is my surface energy, तो let us say, मैंने एक membrane लिया, यही मेरी membrane, यहां से मैंने force F लगाया, force F लगाऊंगा, तो क्या होगा, यह वली membrane आगे extend हो जाएगी, मैं थोड़ा सा इसको clarity से बनाऊं, diagram को, the film, let us say, जैसे ही एक wire है, इस wire को मैंने एक soap solution में dip किया, तो soap solution में dip करूँगा, तो क्या होगा, यहां पर एक soap की film मन जेगी, और जब मैं फूक मानूँगा, फूक करके, तो क्या होगा, वो गुबारे की form में बनके बाहर आ जाएगा, जो मैंने फूक मारी, जो मैंने फूक मारने में, मैंने energy impart की, वो energy उसके अंदर store हो जाएगी, गुबारे के अंदर, बबल के अंदर, वो energy बबल के अंदर store होगी, यहां से हमने force F लगाया, force F लगाने से membrane खीचेगी, double arrows ले लिया, क्योंकि molecular level पे उपर वाला surface और पीछे वाला surface, यह दोनों differently behave करते हैं, तो मेरे पाद दो surface area है, बबल के case में, रही कर ना, क्योंकि बब extremely streaming is x, तो मेरे पाद जो change in area है, फिए, into L into x aage pa, L into x 최 पीचे ka, total change in area is L into x, now July लो दो्ड़ार है, that is force into displacement, force is surface tension into L, it is 2 L, क्योंकि आगे वाले लग, पीचे वाले लग, पीचे वाले लग, 2LX is delta A, so this is into delta A, so work done, surface energy is equal to surface tension, when delta A is unity, so surface tension can also be defined as equal to surface energy, when the change in area is unity, ठीक है बच्चे, इस phenomenon के basis पे, दो question रिखते है, इसको कैसे करना है, पहले, find the work done in blowing a soap bubble of surface tension from 2 centimeter radius to 5 centimeter radius, तो work done is surface tension into change in area, पहले कितना area था, पहले radius था, 2 centimeter, बाद में radius है 5 centimeter, लेकिन यहां पर ध्यान दो, यह तो bubble की बात कर रहा है, bubble का मतलब अंदर हवा और बाहर भी हवा, तो total change in area अंदर का भी पतलेगा, बाहर का भी पतलेगा, तो change in area is twice of 4 pi r2 का square, minus 4 pi r1 का square, 4 pi r2 square minus r1 square, final minus initial area, यह सिर्फ एक free surface का है, लेकिन bubble में 2 free surface है, अगर मैं air bubble की बात करता, air bubble जैसे Pepsi की bottle के अंदर bubble बनता है, बाहर Pepsi है, अंदर हवा है, तो उसका एक free surface है, अगर एक free surface है, तो फिर मैं 2 से multiply नहीं करूंगा, मैं change in area को double नहीं करूंगा, अगर मेरा एक free surface है, तो यहाँ पर में पर 2 free surface है, तो यहाँ पर delta A को मैं 2 से multiply करूंगा, surface tension is 0.06 into 2, 4 pi को भी आप बाहर लेलो, common ले सकते है, r2 is 5 centimeter, 5 into 10 की पार minus 2, SI unit में लेना है, minus 2 into 10 की पार minus 2, कर सकेर 0.06 into 2, 0.12 into 4 pi, 25 minus 4, 10 की पार minus 2, कर सकेर 10 की पार minus 4, इस calculation को मैं आपके उपर शोटना हूं, 11th class में आप पढ़ते हो, इतनी calculation आपको आती होगी, इसको आप खुद कर सकते हो, right, दूसरी चीज़ देखते हैं, इसका जो unit है, क्योंकि हमने सारा data ऐसा units में लिया है, इसका unit जो होगा, energy का, work done का, it is in joules, फिर देखते हैं, यह वहला question, बहुत important question आपके school के point of view, बहुत important, calculate the energy evolved when 8 droplets of water, surface tension is given to you, of radius this and this, combined to form 1, 8 droplet of water of radius this, combined to form 1, तो, बहुत बहुत है, volume of big drop is 8 times volume of small drop, volume of big drop is 4 by 3 pi r cube, capital R ले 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 ले, body drop है, 4 by 3 pi capital R cube, 8 into 4 by 3 pi small r cube, 4 by 3 pi, 4 by 3 pi cut गया, now, capital R is 2 into small r, capital R मुझे दे रहा है, half millimeter, 0.5 into 10 ki par minus 3 meter, 2 into small r, तो small r is 0.25 into 10 ki par minus 3 meter, टीकर न, यहां से, चम मेरे पास radius आगया, तो अब, we have 8 droplets, droplets का मतलब one free surface, water की, पानी की boon है, पानी की drop है, एक free surface है, तो हमारे पास जो work done होगा, energy होगी, surface tension into 4 pi r square, changing area, minus 4 pi small r का square, यहां पर माँ 2 से multiply नहीं करूंगा, क्योंकि surface मेरे पास एक free है, s into 4 pi, capital R square, minus small r square, s कितना है, 0.72 into 4 pi, into 4 pi, capital R square, capital R, कितना है, कितना है, कितना है, capital R is 1.0.5 into 10 ki par minus 3, का square, 0.25 into 10 ki par minus 3 का square, again, इसकी calculation, आप कर सकते हो, वो आप ही करो, ठीक है, बच्चे, conceptually कोई चीज का कोई doubt हो, जरूर पूछो, कोई और वीडियो बनवाना चाहते हो, मुझे जरूर बताओ, ठीक है, आपका suggestion से मुझे help मिलती है, कि मुझे article select करने में help मिलती है, तो आर्टिकल एक बर ही select हो जाता है, फिर उस पर work out करके हम आपको उस पर वीडियो और अच्छे questions बनवाके दे सकता हूँ, ठीक है, वीडियो पसांद आई हो, हमारी चैनल को like करो, हमारी चैनल को subscribe करो, thank you so much.